हाय गाइस, नमस्कार, वेलकम है आप सबों का मेरी इस organicgreengarden चैनल पर, जिसे आप देख रहे हैं अपना प्यारा चैनल यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, और साथ में ये उम्मीद रखता हूँ कि आप स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे, आपकी पूरी फैमिली है खुश होंगे, है रहे और हैप्पी रहे। ये हमारे लिए आपकी दुआ होगी। तो फ्रेंड्स, आज हम जो बात करने वाले हैं आज मिट्टी की प्रिपेयरिंग के ऊपर कि किस तरह से आप मिट्टी की प्रिपेयर कर सकते हैं, किस तरह से आप दोबारा मिट्टी को पावरफुल बना सकते हैं, मतलब दोबारा उसे किस तरह से शक्तिशाली बना सकते हैं। तो अगले इस वीडियो पे मेरी पूरी इन्फॉर्मेशन आपके लिए यही बनी रहेगी। तो इस वीडियो को आप स्किप ना करें, आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मैं बिल्कुल बिल्कुल एक छोटी सी वीडियो में पूरा इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर कर दूंगा। ये वीडियो काफ़ी लंबी नहीं होगी और ये, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी फ़ायदा होगा, लाभदायक होगा। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो उन दोस्तों के लिए काफ़ी फ़ायदे हो सकती है, लाभ हो सकती है, जिन दोस्तों जि-, जिनके पास काफ़ी जगह की कमी होती है, जिनके पास स्पेस काफ़ी कम होती है, वो तो वो दोस्त हमारे इस तरह से गमले पे vegetable उगा सकते हैं, जैसे कैपिक, कैप्सिकम हो, बैगन हो या चिल्ली या जो मिर्च होती है। तो इस तरह की गमले पे आप काफ़ी अच्छी से vegetable अपने घर पे ग्रो कर सकते हो, उगा सकते हैं, वो भी आपको बिल्कुल ऑर्गेनिक होगी। तो चलिए, तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे पास बहुत से ऐसे गमले हैं और यहाँ पर मैंने सॉइल यानी कि मिट्टी मैंने ड्राई करने के लिए एक बोरी के नीचे मिट्टी जो गमले की मिट्टी थी मैंने इसे यहाँ पर पलट रखे हैं, जो कि लगभग छः से सात दिन हो चुकी है। तो ये पूरी ड्राई हो चुकी है, जो सूर्य की लाइट है वो उससे, सूर्य की रोशनी से ये पूरी ड्राई हो चुकी है। आप देख सकते हैं पूरी बिल्कुल ड्राई हो चुकी है। तो ये मिट्टी हमारी बिल्कुल अब तैयार है। तो जैसे कि आप जान रहे हैं फ्रेंड्स, ये बरसात की जो सीज़न थी, इस बरसात के सीज़न में इन गमलों से मैंने, इस मिट्टी से मैंने एक बार फसल ले चुकी है, ले चुका हूँ और इससे मैंने फसल एक बार ले चुका हूँ बरसात की। तो मैं अब ये चाह रहा हूँ कि ये जो विंटर के समय जो हमारी ठंडी के मौसम आ रही है, तो फिर से इस मिट्टी से इसी गमले में फिर से मैं vegetable को उगा सकूँ। तो इसके लिए हमें मिट्टी की प्रिपेयरिंग करनी होती है, मिट्टी की फिर से शक्ति हमें, इसकी शक्ति बढ़ानी पड़ेगी, फिर से इस मिट्टी की जो पावर है फिर से हमें बढ़ानी होगी। इसलिए हमें मिट्टी की प्रिपेयरिंग करनी पड़ती है, मिट्टी को, मिट्टी को इवन की हमें ड्राई करनी होगी। तो, तो फ्रेंड, जैसे कि हम जानते हैं, जब हम अपने खेतों पे या अपने गमले की मिट्टी पर जब एक बार हम फसल उगा लेते हैं तो मिट्टी की जो पोषक तत्व है, जो मिट्टी की जो न्यूट्रिशन होती है वो काफ़ी कम हो जाती है। उसे फिर से हम फसल उगाने के लिए उस मिट्टी की पोषक तत्वों की हमें फिर से बरकरार करनी होती है। उस मिट्टी पे हमें पोषक तत्व यानी कि न्यूट्रिशन जो होती है वो काफ़ी अधिक बढ़ाने के लिए उस पे हमें कंपोस्ट या गोबर की खाद हमें उसे मिलानी पड़ती है, तब जाके वो दूसरी फसल हम जो, जो हम दूसरी फसल लेंगे तब जाके इस तरह की जब हम खाद मिलाएंगे तब हमारी मिट्टी फिर से तैयार हो जाएगी दूसरी फसल लेने के लिए। तो जैसे हम, जैसे अक्सर आप किसान को देखते होंगे कि जब गर्म जो बरसात के सीज़न में जो हमारी फसल, जो फसल उगाए जाते हैं, जैसे धान हो गए, जैसे धान उगाने के बाद जब इसकी कटाई होती है तो उसके बाद लगभग डेढ़ से दो महीने के बाद हल से वो खेत को फिर से जुताई कर देती है, कर दी जाती है, जिससे खेत की जो अंदर की जो मिट्टी होती है एक बार फिर से ऊपर आ जा, आ जाती है। जुताई करने के मतलब ये होती है कि जब जो मिट्टी अंदर की मिट्टी होती है तो मिट्टी के अंदर में बहुत से ऐसे कीट होते हैं जो हमारे प्लांट्स के, जो हमारे फ्रूट्स के पौधे हैं या vegetable के पौधे होते हैं, उसके अंदर में कीट पनपते हैं और की बहुत से ऐसे कीट के अंडे होते हैं जो कुछ समय के बाद आ, उस अंडे से एक इल्ली निकलती है जो हमारे प्लांट्स की जो रूट होती है, जो जड़ होती है, उसे समय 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 से उसे नुकसान पहुंचाती है, पहुंचाती रहती है। तो इसलिए किसान जो हमारे फार्मर लोग होते हैं उसे खेत को जब जब गर्मी के सीज़न होती है उस समय खेत को एक बार पूरी से हल से जुताई कर दी जाती है, जिससे जो मिट्टी के अंदर में जो कीट होते हैं, जो अंडे होते हैं वो बाहर निकल जाते हैं, जिससे जो धूप हो, जो सूर्य की जो लाइट होती है वो उससे अंडे नष्ट हो जाते हैं। और बहुत से ऐसे कीट हैं जो मिट्टी के बाहर आ जाते हैं, जिससे बहुत से ऐसे पंछी होते हैं जो बहुत से ऐसे हमारे जो मित्र कीट है जैसे गिरगिट है, इस तरह की जो कीट होती है बहुत से हमारी मिट्टी के अंदर में जो कीट होते हैं उसे ख़त्म कर देती है। तो इसलिए हमारे मिट्टी को जुताई कर दी जाती है, जिससे हमारी मीट में मिट्टी में पूरी जिससे कि हमारी मिट्टी रोग मुक्त हो जाए और जो भी हम फसल लें तो वो हमारी फसल अच्छी तरह से हो सकती है। ठीक वैसे हम इस तरह से मिट्टी को हम अपने प्रिपेयरिंग करेंगे। जो गमले पे हम मिट्टी पे हम फसल उगा चुके हैं तो उस मिट्टी को हम यहाँ आप देख सकते हैं लगभग छः से सात दिन हो चुकी है। मैं मिट्टी को पूरी ड्राई कर लिया हूँ और जो इस पे जो मैं कंपोस्ट मिला मिलाऊंगा, जो जैसे कि आप देख सकते हैं ये काउ डंक यानी कि गोबर जिसे हम कहते हैं, ये फुल्ली डिकम्पोज है। हाँ, फुल्ली डिकम्पोज पहचानने की जो आ, आ, इसकी जो पहचान है, जैसे आप देख सकते हैं ये हल्के डार्क या या भूरे कलर की हो जाती है, जिसे आप देख सकते हैं इस तरह से। हाँ, इसकी स्मेल आपको बिल्कुल जो मिट्टी की स्मेल होती है लगभग उस तरह की स्मेल आएगी, जो गोबर की स्मेल होती है वो स्मेल इस पर ज़रा से भी स्मेल नहीं आएगी। कहने का मतलब है कि इसकी जो स्मेल है बिल्कुल मिट्टी की स्मेल हो जाएगी। तो आप समझ सकते हैं कि ये मिट्टी, ये हमारी गोबर यानी काउ डंग जो गाय की गोबर होती है वो फुली डिकम्पोज हो जाती है। मिट्टी में जो हम मिक्सअप करते हैं गोबर, वो हमारी पूरी डिकम्पोज होनी चाहिए, जिससे हमारी मिट्टी में, जिससे कि ये मिट्टी में हमारी अच्छी तरह से मिल सके। अगर हम कच्चे गोबर, अगर हम चाहें कि हम, अगर हम चाहें तो गोबर खाद की जगह हम वर्मी कंपोस्ट भी ले सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं वर्मी कंपोस्ट मैंने यहाँ पे ड्राई करने के लिए रखा था, जिससे ये पूरी फुली ड्राई हो चुकी है। तो ये मिट्टी पे मिक्सअप करने के लिए ये तैयार है। हमा, हमारा कहने का मतलब ये है कि जो भी आप गोबर की खाद ले वो बिल्कुल डिकम्पोज होनी चाहिए, बिल्कुल सड़ी गली होनी चाहिए। जो गोबर लगभग एक साल के करीब हो जाती है, जब उसे हम पानी या धूप के संपर्क में रखते हैं तो वो फुली डिकम्पोज हो जाती है। कुछ इस तरह से बहुत जल्दी मैं काउ डंग के ऊपर एक वीडियो बनाने वाला हूं, जिसे आप पहचान सकते हैं कि किस तरह से आप अपनी गोबर को डिकम्पोज कर सकते हैं और उसकी किस तरह की पहचान की जा की जा सकती है कि किस तरह से हमारी जो गोबर की खाद है वो फुल्ली डिकम्पोज हो चुकी है। तो ये वीडियो बहुत जल्दी मैं आपके साथ शेयर करूँगा फ्रेंड्स। तो ओके वेल शुरू करेंगे इधर से फिर से। तो हम बात करेंगे मिट्टी के ऊपर, यानी कि सॉइल के ऊपर। फ्रेंड्स, जब हम एक बार इस मिट्टी से फसल ले लेते हैं तो उसकी माइक्रो न्यूट्रिशन जो पावर होती है, जो हमारे पौधे के लिए पोषक तत्व है तो होते हैं, वो काफ़ी मिट्टी में कमी हो जाती है। तो इसकी पावर हमें फिर से बढ़ाने के लिए हमें काउ डंक या जैसे गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट हमें इस पर मिलानी होती है, जो कि ऑर्गेनिक होती है और उस पर काफ़ी अच्छी मात्रा में पोषक तत्व होती है। मिट्टी में जो पोषक तत्व होती है वो काफ़ी कम होती है, इससे जिससे कि हम हाँ, हम इस मिट्टी की पावर शक्ति बढ़ाने के लिए हमें गोबर की खाद मिलाना होता होता है। गोबर की खाद में हमें भरपूर पोषक तत्व, प्लांट की जो पोषक तत्व होते हैं वो भरपूर मात्रा में होते हैं, जैसे पोटाशियम है, नाइट्रोजन है और फास्फोरस। इन पोषक तत्व में हमारी ये जो गोबर की खाद है इसमें भरपूर मात्रा पे है पे होती है। इसकी रेशो काफ़ी अच्छी होती है, इसलिए हमें गोबर की खाद हमें मिट्टी पे मिक्सअप करनी होती है, जिससे हमारी मिट्टी फिर से पावरफुल बन सके। तो और भी बहुत से ऐसे पोषक तत्व है जो हमारे प्लांट्स के जो vegetable है या फ्रूट्स के पौधे हैं उसे बहुत कम मात्रा में होती है। जैसे सूक्ष्म पोषक तत्व है, जैसे जैसे सूक्ष्म पोषक तत्व में बहुत से ऐसे तत्व आते हैं जैसे कैल्शियम, मैग्नीशियम, गंधक, लोहा, मैंगनीज, तांबा और जस्ता। इन जैसे सूक्ष्म पोषक तत्व प्लांट्स को काफ़ी कम मात्रा में होती है। और जो मुख्य पोषक तत्व होते होती है जो नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटाशियम, ये सारे पोषक तत्व प्लांट्स को काफ़ी अधिक मात्रा में चाहिए होता है, तभी जाके हमारे प्लांट प्लांट्स पर जो फ्रूट लगते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं ये काफ़ी सारी फ्रूट लगी है, एक गमले में काफ़ी सारी फ्रूट लगी है, आप देख सकते हैं। मैं आपको बिल्कुल जूम करके दिखला रहा हूँ, आप देख सकते हैं काफ़ी सारी फ्रूट लगी है फ्रेंड्स। तो ऐसे ही आप अपने घर पे गमले में इस तरह से vegetable को उगा सकते हैं, बिल्कुल ऑर्गेनिक होगी। और जो भी vegetable आप अपने घर पे जो गमले में उगाएंगे वो बिल्कुल ऑर्गेनिक होगी, जिससे कि इस vegetable पे जो आपको पोषक तत्व मिलेंगे वो भरपूर मात्रा में आपको पोषक तत्व मिलेंगे और हमारे ये हेल्थ के लिए काफ़ी फ़ायदे होगी, हमारे स्वास्थ्य के लिए काफ़ी फ़ायदा होगा। क्योंकि आप जान रहे हैं बाज़ार में काफ़ी सारी vegetable अभी हमारे जो आ रहे हैं वो केमिकल से उगाया जा रहा है। बहुत से ऐसे सब्जियों को केमिकल जो पेस्टिसाइड है उस पर इस्तेमाल किया जा रहा है। हाँ, केमिकल खाद का असर काफ़ी अधिक होता है, लेकिन फ्रूट्स भी काफ़ी बिग साइज़ पे बनती है, लेकिन वो हमारे स्वास्थ्य के लिए, आ, हमारे सेहत के लिए काफ़ी नुकसानदेह होता है। तो हमें अपने स्वास्थ्य के लिए ध्यान देने के लिए हमें थोड़ी सी मेहनत करनी होगी। आ, कुछ इस तरह से हम अपने गमले में कुछ vegetable जो हमारे जगह जिनके पास थोड़ी सी स्पेस है या छत है या बेलकनी है जहाँ पर लगभग तीन से चार घंटे की धूप मिल सकता है, उस जगह पे आप इस तरह से फ्रूट्स को उगा सकते हैं, vegetable को उगा सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं हमारी गमले में एक प्लांट से लगभग कितनी सारी फ्रूट्स है, आप गिनने से आपको गिनने में परेशानी होगी। आप देख सकते हैं कितनी सारी फ्रूट्स है। लगभग आपको एक प्लांट्स पे चार से पाँच के जी आपको फ्रूट्स मिल सकती है। तो ऐसे में आप अपने घर पे vegetable उगा सकते हैं बिल्कुल, आ, जो कि आप अपने घर पे लगभग 10 से 12 या 15 गमले पे भी रखेंगे तो आपको vegetable अपने घर के लिए आपको ऑर्गेनिक vegetable आपको मिल सकती है। और ये जो गमले आपके सामने दिख रहे हैं, ये गमले मैंने अपने हाथों से बनाए हैं। आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत है। तो अगर आप इस गमले को बनाना चाहते हैं, इस गम, ये, ये गमले आपको बनाने में बहुत आसानी होगी। दो गमले लगभग आपको 40 मिनट लगेगी। अगर आपको ये गमले बनानी हो तो मेरे चैनल को जल्दी से अभी सब्सक्राइब कर ले। इस तरह की वीडियो मैं आपके साथ लाता रहता हूँ। अगर मेरे पास अगर ज़्यादा कमेंट्स आते हैं तो इस इन गमलों पर मैं एक वीडियो फिर से बना दूंगा। आप ऑलरेडी मेरे चैनल पे इस तरह की वीडियो मौजूद है, आप वहां पर से जा कर के वॉच कर सकते हो। बट कि अगर अभी कमेंट्स हमारे पास है अधिक आएंगे तो इस गमले पे मैं फिर से वीडियो बना दूंगा और उससे आप फ़ायदा होगा, आपको गमले अपने घर पे बना सकते हैं। लगभग आपको एक गमले में तीस रुपये के मात्र आपको लागत लगेगी। आ, एक बोरी सीमेंट में लगभग आपको 20 से 25 गमले बन सकते हैं। ज़रा सोचिए कितनी सारे आपके पास गमले हो जाएंगे। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं आपको हर तरह का इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करता रहूं। तो चलिए जल्दी से सॉइल का, मिट्टी का प्रिपेयरिंग हम सीख लेते हैं कि किस तरह से मिट्टी के प्रिपेयरिंग कर सकते हैं और इस तरह से हम अपने घर पे vegetable उगा सकते हैं बिल्कुल ऑर्गेनिक मैटर पे। और जो भी हम अपने घर पे सब्जी उगाएंगे तो उसमें बिल्कुल भरपूर मात्रा में हमारे पोषक तत्व जो हमारे शरीर के जो चाहिए होती है वो हमारे पोषक तत्व उस vegetable पे काफ़ी मात्रा में होगी, तो हमें फ़ायदे हो फ़ायदा ही हो सकता है इस वीडियो से। तो देख सकते हैं इस तरह से हम मिट्टी को पहले ड्राई करेंगे छः से सात दिन के अंतराल पे। इस मिट्टी से इस बरसात के मौसम में एक बार vegetable मैं उगा आ, उगा चुका हूँ। तो अब अभी चाह रहा हूँ फिर से ये जो ठंड की मौसम आ रही, जो सर्दी की मौसम आ रही है, तो उस उस मौसम में फिर से इस मिट्टी से मैं vegetable ले लूँगा। इसलिए मैं इस मिट्टी को ड्राई कर रहा हूँ। फिर से इस पर गोबर की खाद जो फुली डिकम्पोज होगा बिल्कुल इसे हम मिलाकर लगभग 10 से 15 दिन छोड़ देंगे, जिससे कि इस गोबर की खाद में जो सूक्ष्म जीवाणु होते हैं, जो बैक्टीरिया होते हैं, वो इस मिट्टी पे मिल जाएंगे। तो बहुत तेज़ी से इस मिट्टी की ब्रीड को ब्रीड करेंगे और जो कि जो कि हमारी मिट्टी की काफ़ी जो जो पावर होगी वो पावरफुल हो जाएगी। तब तब जाके ये मिट्टी को हम फिर से गमले पे रिपोर्ट करेंगे और जो भी प्लांट लगाएंगे लगाएंगे तो वो तेज़ी से ग्रोथ भी करेगी और इस तरह से vegetable भी हमें मिलेगी। ये वीडियो में सिर्फ मैं केमिकल का वो खाद, केमिकल खाद जो है उस पर बिल्कुल यूज नहीं करूँगा, बिल्कुल ऑर्गेनिक होगी, तो ये आपके लिए फ़ायदा होगा। तो आप चाहें तो इस तरह से अपने घर पे गमले पे आप vegetable को उगा सकते हैं।
ये मिट्टी के गमले भी काफ़ी फ़ायदे होंगे गर्मी के लिए। ये मिट्टी के गमले काफ़ी अच्छी होती है। vegetable जो जैसे हम टमाटर या बैगन उगाएंगे तो इस मिट्टी के गमले में काफ़ी अच्छी सी उस प्लांट की ग्रोथ होती है। तो फ्रेंड्स फॉर एग्जांपल मैं चलिए एक गमले की सॉइल मीडिया किस तरह से बनानी है मैं आपको समझा दूंगा डिटेल में कि किस तरह से आप एक गमले की सॉइल मीडिया बना सकते हैं। इस तरह से आप मिट्टी को ड्राई करें और जो मैं बताऊंगा इस तरह से आप एक गमले की, मैं चलिए एग्जांपल के तौर पे मैं इस तरह की सॉइल गमले की जो सॉइल किस तरह से बनाया जाता है मैं आपको बता दूंगा, जिससे आपकी vegetable काफ़ी तेज़ी से ग्रो करेगी और जो vegetable उगेगी, जो vegetable आपके जो फ्रूट्स आएंगे vegetable पे वो काफ़ी बिग साइज़ पे आएगी और, और साइज़ में इंक्रीज भी होगी, जो काफ़ी अट्रैक्शन होगा फ्रूट्स पे, फ्रूट्स काफ़ी हेल्दी भी होगी। तो फ्रेंड्स एक पार्ट में हमें अपने गार्डन सॉइल लेनी है, जो कि जिस एरिया पे आप रहते हैं वहाँ की आप मिट्टी ले लें, जहाँ की मिट्टी बिल्कुल बिल्कुल अच्छी हो, जहाँ पर पानी स्टॉक ना हो होती हो, बिल्कुल सूखी जगह से आपको मिट्टी लेनी है। लगभग 50% आपको मिट्टी लेनी है। ये सॉइल मीडिया मैं आपको एक 12 इंच के गमले पे बात कर रहा हूँ, तो आप 50% अपनी सॉइल लें यानी कि मिट्टी लें, और 20% आपको काउ डंक लेनी है यानी कि गाय की गोबर 20%, 10% आपको कंपोस्ट लेनी है जो कि लीव्स खाद होती है, ये 10% लेनी है, और 10% आपको कोकोपीट लेनी है जो कि पानी को काफ़ी हद तक पानी को होल्ड करने के लिए मदद मदद करेगी, जो कि वाटर इस पर काफ़ी देर तक होल्ड रहेगी, पानी इस पर जो मिट्टी पे मॉइस्चर है काफ़ी देर तक बने रहेगी। तो ये आपको कोकोपीट 10% लेनी है और 10% आपको सैंड लेनी है यानी कि रिवर सैंड, जो जिसे आप बालू बोलते हैं, जिसे बजरी बोलते हैं, वो आपको 10% लेना है। तो इस तरह से सॉइल मीडिया आप जब बनाओगे तो वो मीडिया आपको बिल्कुल वेल ड्रेन बनेगी। और गमले की हमेशा मिट्टी हमें वेल ड्रेन बनाना पड़ती है ताकि जब भी हम पानी दें तो जो गमले की जो ये ड्रेनेज होल होती है वो बिल्कुल इस ड्रेनेज के माध्यम से पानी तुरंत ड्रेनेज हो जाए। पानी अगर आपके गमले पे रुकेगी तो रूट जो है उसकी रूट अच्छी सी डेवलप नहीं कर पाएगी, रूट गलने शुरू करेगी, जिससे हमारी प्लांट्स मर सकती है। तो ऐसी मिट्टी हमें बनानी होती है जो, जो कि जब हम पानी गमले पे दें तो वो तुरंत ड्रेनेज हो जाए। खास हमें ये ध्यान रखनी होती है मिट्टी, गमले की मिट्टी पे। तो इस तरह की सॉइल मीडिया बनाएंगे तो आपकी जो भी vegetable उगाएंगे उगाएंगे या flower उगाएंगे या जो भी प्लांट लगाएंगे वो उसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी सी होगी। तो एक बार फिर से आप नोट कर लें, आप 50% मिट्टी लें, 20% काउ डंक, 10% लीव्स खाद और 10% कोकोपीट, 10% आपको सैंड लेने हैं यानी कि रिवर सैंड, बालू जिसे बोलते हैं। और ये चारों चीज़ को आप मिक्सर करें, क्योंकि सैंड मैंने इस पर पहले आ, मेरी जो गमले की मिट्टी है उस पर मिल, मिल चुकी है। जैसे आप देख सकते हैं किस तरह से भुरभुरी है, तो इस पर सैंड हमारी जो बालू है इस पर मिल चुकी है, तो मेरी ऑलरेडी सैंड मिली हुई है। तो इस तरह से सॉइल मीडिया हम बनाएंगे तो हमारे गमले के लिए काफ़ी अच्छी होगी। तो चलिए इसे हम मिला लेते हैं, उसके बाद फिर से हम आपसे मिलते हैं।
ये मिट्टी को काफ़ी लाइट वेट कर देगी। कोकोपीट एक ऐसी मीडियम है जो कि हमारी मिट्टी को काफ़ी हल्की कर देती है। कोकोपीट लाइट वेट होती है, मिट्टी को काफ़ी हल्की कर देगी, जिससे हमारी जो प्लांट्स की रूट है काफ़ी तेज़ी से डेवलप करेगी, रूट डेवलप करेगी तो हमारी प्लांट्स भी काफ़ी अच्छी बनेगी। तो कुछ इस तरह से हमारी सॉइल मीडिया में बन करके तैयार हो चुकी है। अब इसे हमें गमले पे फिल करनी होगी। तो गमले में फिल करने से सबसे पहले हमें ड्रेनेज होल काफ़ी अच्छी सी हमें इसकी ड्रेनेज होल जो सिस्टम है काफ़ी अच्छी से हमें बनानी होगी। हाँ, आप चाहें तो इस पर कंकड़ डाल सकते हैं, जो जो पत्थर की जो कंकड़ होती है आप उसे एक लेयर यहाँ से बना सकते हैं। मैं हमारे पास कोको कोयर है, जैसे आप देख सकते हैं इस तरह की कोको कोयर आपको बहुत आसानी से मिल जाएगी बाज़ार में। तो मैं इस तरह से इसे यहाँ पर शिफ्ट कर दूंगा और मिट्टी जब मैं इस पर डालूंगा तो काफ़ी अच्छी सी पानी हमारी ड्रेनेज हो जाएगी इससे। तो चलिए हम इस पर मिट्टी पे फिल कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कुछ इस तरह से हमें मिट्टी फिल करनी है और हमें ध्यान रखने की एक बात है कि जब भी हम गमले में मिट्टी फिल करें तो ऊपर से लगभग दो से अढ़ाई इंच इस तरह से खाली होना चाहिए, क्योंकि टाइम टू टाइम हमें इसे कंपोस्ट या खाद भी हमें डालना है जिससे हमारे प्लांट की ग्रोथ अच्छी से बने रहे। तो इस तरह से हमें खाली जगह रखनी होगी कि आ, कुछ टाइम के बाद हमें इस पर कंपोस्ट डालेंगे तो वो आ, इस पर कंपोस्ट की जगह बच पाए। तो मित्रों उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। आप देख सकते हैं कितनी सारी फ्रूट्स इस पर लगी है, आपको गिनने में काफ़ी परेशानी होगी। मैं एक साइड से ही वीडियो आपको दिखा रहा हूं, अगर आप देखना चाहें तो चारों तरफ से इसकी मैं आपको फ्रूट दिखा सकता हूं कि किस तरह से इसकी लगी है, बिल्कुल ऑर्गेनिक है ये। तो आप चाहें तो इस तरह से आप गमले पे vegetable अपने घर पे ग्रो कर सकते हो। तो उम्मीद करूंगा कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी और आप अच्छे से समझ पाए होंगे कि किस तरह से सॉइल मीडिया को हम उसकी पावर शक्ति को फिर से एक बार बरकरार किस तरह से कर सकते हैं। ये जो हमारी सॉइल मीडिया में जो इस पर अभी ड्राई कर रहा हूँ, ये हमारी सॉइल मीडिया मैं उस गमले पे फिल करूँगा जहाँ पे आप देख सकते हैं वो मिट्टी की गमले है, उस पर मैं इस पर भरूँगा और मैं उन गमलों में मैं कैप्सिकम का सब्जी ग्रो करूंगा। जो शिमला मिर्च होती है वो शिमला मिर्च इस पर हम लगाऊंगा और जो सर्दी की सीज़न जो आ रही है उस पर हम उन गमलों पे हम कैप्सिकम पा सकते हैं, जो कि बिल्कुल ऑर्गेन सॉरी बिल्कुल ऑर्गेनिक होगी। ये कंपोस्ट काउडंग आपको ऑर्गेनिक होगी, इसमें केमिकल की खाद केमिकल खाद इसे हम नहीं कह सकते, ये बिल्कुल ऑर्गेनिक होती है। और वो केचुए की खाद जिसे आप वर्मी कंपोस्ट के नाम से जानते हैं, सीड्स की दुकान पे आप इसे बहुत ईजिली तरीके से ले सकते हो। आप उसे वर्मी कंपोस्ट के नाम से बोल दोगे तो आपको दुकान वाले, शॉप वाले बहुत आसानी से आपको दे देंगे। काउडंग के मुकाबले वर्मी कंपोस्ट में काफ़ी अधिक मात्रा में पोषक तत्व होते हैं। जो प्लांट की पोषक तत्व होती है वो पोषक तत्व वर्मी कंपोस्ट में काफ़ी कई गुना अधिक होती है। बट कि अगर आपके पास गोबर की खाद जो फुल्ली डिकम्पोज है, जो गोबर की खाद फुल्ली डिकम्पोज है तो वो भी काफ़ी अधिक उस पर पावर होती है, जो कि प्लांट्स हमारी अच्छी तरह से ग्रोथ कर पाएगी। तो चलिए फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, नई इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए good bye and see you and bye bye.